अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel Zindagi Zeenat की। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी। ये मैगी तो हर किसी का फेवरेट होता है, बच्चों से लेके बड़ों तक का, और इसके बहुत वेरिएंट होते हैं, बहुत तरीके से इसे बनाया जा सकता है। Dry Maggi, veg non veg Maggi, आप सूपी मैगी बना सकते हैं, बहुत तरीके के होता है वेजेस मैगी। तो मैंने इसमें थोड़ा सा टच वेजेस का डाला है, थोड़ा सा butter, थोड़ा सा cheese. ये बिल्कुल ऑप्शनल है cheese butter, आप विदाउट cheese butter भी बनाएंगे तो ये बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है छोटू पैक मैगी का चार पैकेट। चारों पैकेट को हम लोग एक प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। ये मैगी ऑल टाइम फेवरेट सबका रहा है, बचपन से लेके जो सबको ही अपने बचपन से इसे खाते हुए आ रहे हैं बड़े तक, जैसे हम लोगों भी अपने बचपन से खाते हुए अभी तक आ रहे हैं। और ये इसका टेस्ट सेम है और सेम फ्लेवर आता है, चाहे इसको जैसे भी बनाते ना, इसका एक जो टेस्ट आता है ना वो आपको हर वेरिएंट में मिलेगा, चाहे आप इसे एग के साथ बनाएं, वेजेस के साथ बनाएं, butter बनाएं या सिर्फ पानी में बनाएं, इसका टेस्ट हर तरीके से बहुत अच्छा आता है। तो मैंने चारों मैगी को एक प्लेट में निकाल लिया है और उसके साथ जो सैशे देते हैं ना मैगी मसाले के, उसे भी इकट्ठा कर लिया है। इसके अलावा मैं मैगी मसाला ख़ुद भी यूज़ करूँगी जो अलग से आता है। मैं तो ऑलरेडी हर सब्ज़ी में या फिर कुछ खाने में ऐड करती हूँ मैगी मसाला, और ये तो खुद मैगी है तो इसमें तो Maggi masala all time favourite डालना ही डालना है। तो फिर उसके बाद कुछ veggies ले लिए। मेरे पास घर में इतने ही veggies अवेलेबल थे। आपके पास कैप्सिकम, बंद गोभी, मटर, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ अवेलेबल होती हैं veggies में, तो आप वो ऐड कर सकते हैं। मेरे पास बस गाजर, टमाटर, प्याज ये था, तो मैंने इन्हीं तीनों चीज़ों को कट करके सौटे करने के लिए डाल दिया। आपको इस तरीके से छोटे-छोटे क्यूब्स पे कट करना है। आप चाहे तो चॉपर से भी इसे कट कर सकते हैं, चॉप कर सकते हैं, या फिर हाथ से भी इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर सकते हैं। अगर ग्रीन चिल्ली बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप अवॉइड कर दें, ऑप्शनल है। बड़े के लिए है तो आप उसमें ऐड कर दें। मैंने बड़ों के लिए बनाया तो इस वजह से इसमें डाल दिया ग्रीन चिल्ली, इससे टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। उसके बाद इसे हम लोग सौटे करेंगे एकदम ही लो फ्लेम पे, और उसके बाद इसमें हम लोग थोड़ा सा butter ऐड कर देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर ऐसा नहीं है कि आपके पास butter नहीं तो आप ये प्रोसेस नहीं अपनाएंगे, आप स्किप करते butter और cheese का जो भी आपके पास। अगर सिर्फ cheese है तो cheese डाल दीजिए, अगर सिर्फ butter है तो butter डाल दीजिए, नहीं है तो कुछ भी मत डालिए। Without cheese and without butter भी बहुत ही अच्छा ये बनता है, ट्रस्ट मी। और ये मैगी मसाला पूरा एक पैकेट इस पर मैं अच्छे से डाल दूँगी और उसके बाद स्टर करेंगे और फिर इसमें हम लोग डालेंगे चाट मसाला। इस veggies में चाट मसाला डाल के फिर स्टर कर देंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हमारा मैगी जो कढ़ाई में पक रहा था ना, पानी में बॉईल हो रहा था, तो वो भी हो गया होगा, तो उसके भी फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। और ये veggies को दो तीन बार ऐसे स्टर कर लेंगे कुछ इस तरीके से। चाट मसाला और मैगी मसाला, इन दोनों का अच्छे से टेक्सचर इसमें मिक्स हो जाए। यहाँ पे हम लोग सॉल्ट ऐड नहीं करेंगे, बस दोनों को मिक्स करके फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। और ये जो मैगी हमारा बॉईल हो रहा था ना, ये भी रेडी है। फ्लेम ऑफ़ कर दिया था मैंने और इसमें पानी बिल्कुल लेवल में डाला था ताकि गीला ना हो और स्टिकी सा ना हो। तो फिर मैंने सारे वेजेस को जो सॉटे करके रखा था वो ऐड कर दिया इसमें, स्टर किया। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर ऐड किया, थोड़ा सा चिली पाउडर, थोड़ा सा क्यूमिन, थोड़ा सा पेपर पाउडर और उसके बाद थोड़ा सा हम लोग इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे अकॉर्डिंग टू your test और थोड़ा सा पानी डाल के उसे स्टर कर देंगे सारे मसाले को और उसके बाद आप पानी अपनी नीड के हिसाब से लगा दें, क्योंकि सब्ज़ी हमारा अच्छे से सौटे हो चुका है, मैगी हमारी पक चुकी है, तो हमें सिर्फ बस पानी डाल के बॉईल आने देना है, उसका सूप रेडी करना है। तो इस वजह से हमें उसे स्टर कर लेना है और पानी लगाने के बाद जो चार सैशे थे ना मैगी मसाला के, जो मैगी के अंदर मिले थे हमें, उसे इसमें डाल देंगे और स्टर करेंगे। चारों पैकेट डालने के बाद स्टर कर देंगे और लास्ट में चीज़, एक क्यूब चीज़ का ऐड कर देंगे और उसे स्टर कर देंगे। फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। चीज़ ऑलरेडी वेपर से वो खुद से डिज़ोल्व हो जाएगी, उसमें मिल जाएगी अच्छे से और कुछ एक्स्ट्रा आपको ऐड करने की नीड नहीं है। और ये हमारा मैगी रेडी है, टाइम टू सर्व। एक बाउल में आप इसे निकाल लीजिए। सूप आप बिल्कुल अपने हिसाब से रखिए। मैंने इतना पानी ऐड किया था कि वो थोड़ा सा सूपी सा लगे और थोड़ा सा स्पून से उसे खाया भी जाए। ना ज़्यादा उस लिक्विड फॉर्म में मैंने सूप लगाया है और नहीं बहुत ही ड्राई बनाया, कुछ इस तरीके से बना, आप क्लियर देख सकते हैं। और एट लास्ट जो मैंने चीज़ डाला था ना, वो पैन में अभी पूरी तरीके से नहीं घुला था क्योंकि मैंने डालते के साथ फ्लेम ऑफ कर दिया था, तो वो चीज़ है और उसे स्पून की हेल्प से मैंने बाउल में डाल दिया है और ये हमारी मैगी रेडी है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ।